बेक के बाद आपका स्वागत है गलोड तेहसील के अंदरगरत अचानक आई बारिश और आस्मानी बिजली के गिनने से जर्माणी गाउं में धरमचंद का मकाम पूरी तरह तहस नहस हो गया दमागा इतना जोरदार था कि घर के मुख्या दरमचंद को भी दमागे के दो घंटे बाद खोश आया आस्मानी बिजली की तीबरता इतनी जादा थी कि पीपल के पेड़ और खेट को तहस नहस करते हुए बिजली घर के कमरे में दिबार और लोहे के गिलों को तोड़ती हु आस्मानी बिजली दूसरी तरब से करोश हो गई आस्मानी बिजली दूसरी तरफ से करोश हो गई गर के अंदर रखे सभी बिदुत उपकरन और अन्या सारा सामान तहस नैस हो गया जिस बक्त आस्मानी बिजली गिरी दरमचन के परिवार के पांस सदस्या जिसमें चार साल की सिवन्या कमरे में अपने पिता रविंदर कुमार के साथ खेल रही थी धरमपाल बाहर बेंच पर बैठकर चाए पी रहे थे और आचानक जोर दर दमागे के साथ परिवार को ये सोचने का मौका नहीं मिला कि बह क्या करें बगवान का शुकर हुआ कि मकान को हुए इतने ज्यादा नुकसान के बापजूद भी परिवार के किसी सदस्या को आज तक नहीं आई आज हर कोई इस मंजर को देखने के लिए और परिवार को डंडस बंदाने के लिए उनके गर पहुँच रहा है जिस किसी ने भी आज इस मंजर को देखा है और गर को हुई नुकसान को देखकर है रांग जरूर था आज बोरु बेधायक नादान और परदिस उपादिक्ष बीजे अगनी होत्री परिवार को डंडस बंदने उनके गर पहुँचे उन्होंने पेड़ित परिवार को राहत पहुचाने के लिए जिला परशाषिन को फोन किया जिला परशाषिन के तरफ से पेड़ित परिवार को तस्दीलदार मीना ठाकुर ने 10,000 की फोरन राहत राशी परदान की भिजयागनी होत्री ने भी परिवार को अपनी जेव से 5 पूरा का पूरा मकान जो अभी चार साल पहले बनाया था। पूरा सुनकर गरों में दुबग गे थे। पूरा से भी होस्यार सिंग गौतम, सहित अन्या केई लोगों ने पीडिस परिवार से मुलाकात की। इस मामले पर बाच्पा परदेश्ट उपादेख्ष बिजेगनी हुत्री ने कहा कि परिवार को बहुत नुकसान हुआ है। उन्होंने कहा कि जिला परसेशन और सरकार की तरफ से परिवार को हर राहत परदान की जाएगी। तहसिलदार मीन अठाकु ने कहा कि जिला परसेशन की तरफ से 10,000 की फौरी राहत परिवार को दे दी गई है। पटवारी को मौके पर बेजा गया है और परिवार को हुए नुकसान की रिपोर्ट बिनाने के आदेश दिये गए हैं।